प्धान मंत्री जी दस साल का सफर जैसा सोचा था वो ऐसा ही रहा आप सटिस्फाइड है अपने काम से या चुकि आपने कई बड़े फैसलिक ये तो क्या ये मुश्किल रहा ये सफर या असान रहा पहली बात है कि कोई काम सरर नहीं होता है और भारत इतनी विविजता भरा देश हैं तो चुनोतियों तो डगर डगर पर रहती हैं लेकिन मैं प्रकृति से चुनोति को चुनोति देना वेरला भेक्ती हूँ मैं मुसीबतों को उसे भागना ये मेरे सुभाव में नहीं है मैं कभी कभी मुसीबत के लिए मुसीबत पादा कर देता हूँ ये मेरे नेचर में है जहां तक संतोष का सवाल है मैं मेरे संतोष के लिए काम ही नहीं करता हूँ मैं 140 करोड देश्वाक्षों के संतोष के लिए काम करता हूँ और मैं अपने जीवन में हर बार बेंचमार्क उपर लेता चला जाता हूँ और जो व्यक्ति चार कदम चलने के बाद दसकास होता है उसको तो जीवन में संतोष को भी होई नहीं सकते हैं तो मैं निरंतर प्रगति के पक्षमे हूँ और जो निरंतर प्रगति में पक्षमे होता है उसको गति बनाए रखने होती है और गति जो बनाना चाहता है वो संतोष मान करके सो नहीं सकता है